Hello everyone, welcome to P Kalika Maths. आज के इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ CSIR-NET 2022 के Complex Analysis का क्वेश्चन आईडी 529 से, ठीक है। तो ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी हार्ड नहीं है, ठीक है। आपको बस केयरफुली क्वेश्चन को रीड करना है और कुछ रिजल्ट्स जो आपको याद होने चाहिए, क्योंकि रिजल्ट याद नहीं होगा तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो यहाँ पे कह रहा है कि आपको एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है, कहाँ पे 0 से 1 के बीच में फंक्शन दिया गया है, ओके। यहाँ पे एम एन कोई पॉजिटिव इंटीजर है, तो z बराबर 0 इसका क्या होगा, रिमूवेबल सिंगुलरिटी होगा। एम एन पे कंडीशन है, यहाँ भी एम एन पे कंडीशन है, बाकी ऑप्शन में भी ऐसे ही आपको कुछ कंडीशन के साथ दिया गया है। जैसे थर्ड ऑप्शन में बोला है कि पोल होगा अगर m greater than equal to two n हो, एंड बोला है कि एक इसेंशियल सिंगुलरिटी होगा for some value of m and n, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में भी कुछ खास दम नहीं है, तो चलिए हम इसको करके देखते हैं कि कैसे हम इसको क्विकली करेंगे, ठीक है। इसको भी आप मैक्सिमम 30 सेकंड में कर सकते हैं, 30 सेकंड या 45 सेकंड, ठीक है। और ये Part-C का क्वेश्चन है, तो आपको हर ऑप्शन केयरफुली चेक करना पड़ेगा, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा नहीं कि एक ऑप्शन सही मिला तो आप इसको छोड़ दीजिएगा बाकी के लिए। यहाँ पे आपका फंक्शन ए दिया हुआ है, ठीक है, समथिंग अपॉन में समथिंग, इसको हम लोग एफ, अच्छा एफ जेड इक्वल टू दिया है, तो कुछ हम लोग जी जेड अपॉन में एच जेड इस टाइप का लिख सकते हैं। तो यहाँ से एफ जेड क्या हुआ, कुछ इस टाइप का हो गया। इसका मतलब कुछ रिजल्ट आपको इस टाइप का याद होना चाहिए। एक रिजल्ट है, मैं रिजल्ट आपको रिकॉल करवा दे रहा हूं कि मान लीजिए कि आपके पास जो एफ जेड है कुछ इस टाइप का हो, जी जेड अपॉन में एच जेड, राइट। जहां पे जी जेड के पास एक, जी जेड के पास एक एक्स ज्यादा भी हो सकता है, तो जी जेड के पास जीरो हो ऑफ ऑर्डर एम एंड मान लीजिए एच के पास जीरो हो ऑफ ऑर्डर एन, ठीक है। Then इस एफ जेड के पास, क्लियरली ध्यान रखिएगा इस स्टेटमेंट को, कि जी जेड के पास आपके पास जीरो हो ऑर्डर एम का एंड एच के के पास, एच जेड के पास जीरो हो ऑफ ऑर्डर एन का। मैं रिजल्ट आपको शो कर दे रहा हूँ, ये इस रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ कि हमारा जो फंक्शन अगर इस टाइप का है एंड जी जेड के पास जीरो हो ऑर्डर एम का एंड एच जेड के पास जीरो हो ऑर्डर एन का, then F Z के पास पोल होगा अगर एन ग्रेटर देन एम हो एंड अगर n less than m equal to m हुआ तो इस केस में रिमूवेबल सिंगुलरिटी हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें बस यही एक रिजल्ट था, इस रिजल्ट को अगर आपने याद रखा है तो बहुत इजीली कर सकते हैं, ठीक है। अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन में देखते हैं कि हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे अगर ये रिजल्ट आपको याद है तो। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखिए, इसको हमने जी जेड मान लिया, इसको एच जेड मान लिया, that is हमारा जी जेड हो गया sine z and H z हो गया हमारा वन माइनस cos z, ठीक है। अच्छा, आप जीरो, जैसे हमने बात किया था कि zero of order this that, तो जीरो कैसे निकालते हैं हम? तो यूजुअली जिस पॉइंट पे भी हम निकालते हैं फिर उस पॉइंट पे उसका डेरिवेटिव देखते हैं, अगर उसका डेरिवेटिव उस पॉइंट पे जीरो नहीं आ रहा तो उसका ऑर्डर वन हो जाता है। अगर दो बार आ गया, तीसरा derivative not equal to zero आ रहा तो फिर उसका ऑर्डर दो बोलते हैं। इसी तरह हम ऑर्डर की बात करते हैं ना, ओके। तो चलिए जी जेड का डेरिवेटिव करेंगे तो क्या होगा, जी जेड का डेरिवेटिव हो जाएगा cos z, and cos zero पे क्या देगा, क्योंकि हमें जीरो के अराउंड बात करना है, जीरो पे ही पूछा गया क्वेश्चन में, तो साइन यहाँ पे देखिए जी जेड जीरो पे आपका जीरो दे देगा और डेरिवेटिव करेंगे तो कॉस जेड हो जाएगा और ए आपका जीरो पे क्या दे देगा, वन दे देगा। इसका मतलब हुआ कि जेड बराबर जीरो का ऑर्डर जी जेड के लिए कितना हुआ, वन हुआ, ठीक है। जेड बराबर zero is of order one. अब हम एच जेड में आते हैं, तो एच जेड में आपका देखिए एच डैश जेड करेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस का हो जाएगा माइनस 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 प्लस हो जाएगा साइन जेड, और ये जीरो पे क्या देगा, जीरो दे देगा। तो फिर से अगेन डबल डेरिवेटिव करेंगे, डबल डेरिवेटिव करेंगे तो साइन का हो जाएगा कॉस जेड और ए जीरो पे वन देगा, मतलब not equal to zero. So यहाँ पे ऑर्डर क्या हो गया, यहाँ पे ऑर्डर टू हो गया और यहाँ पे ऑर्डर वन हो गया, जेड बराबर जीरो का। मैं इसलिए रफ वे में करता हूँ क्योंकि एग्जाम में भी आप इसी तरह क्विकली करेंगे, आपको वहाँ प्रॉपर लिखना नहीं है, तो आप समझिए कैसे क्विकली करेंगे। तो यहाँ पे जीरो का ऑर्डर वन हो गया, यहाँ पे जीरो का ऑर्डर टू हो गया। अच्छा, हमने जी जेड को साइन जेड माना था, तो जी जेड के पावर जो हमारा एफ जेड है इसमें क्या है, इसका तो इस टाइप का स्ट्रक्चर हो गया ना, जी जेड के पावर एम अपॉन में एच जेड के पावर एन, इस टाइप का हो गया। तो जी जेड के पावर एम का ऑर्डर क्या हो जाएगा, इसका ऑर्डर हो जाएगा वन इंटू एम बराबर एम, एंड नीचे वाले का ऑर्डर टू आया था, तो इस एच जेड के पावर एन का ऑर्डर क्या हो जाएगा, two into n that is two n हो जाएगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली हमारा एफ जेड पता चल गया जिसमें ऊपर का ऑर्डर एम हो रहा हो और नीचे का ऑर्डर टू एन हो रहा हो, यही था ना। और हमने रिजल्ट भी कुछ ऐसे किया था। तो अब हम एफ जेड पे आ जाते हैं, ठीक है। तो एफ जेड के पास हमने क्या बोला था पहला, कि पोल होगा कब, अगर two n greater than m हो जाए। यहाँ पे टू एन आपका जैसे मीन्स नीचे वाला अगर बड़ा हो जाए, नीचे वाला का जो जीरो जो हो, अब वैसे भी सोचिए ना, अगर नीचे वाले का जीरो आपसे ज़्यादा हो रहा है कंपेरिजन टू ऊपर वाले का, मतलब ये क्या वन समथिंग अपन में इन्फिनाइट टाइप का बना रहा होगा, मतलब पोल ही मिलेगा, तब भूल जाए तो ऐसे भी रिकॉल कर सकते हैं हम। तो ये आपका पोल होगा अगर two n greater than m हुआ। और दूसरा था हमारा रिमूवेबल सिंगुलरिटी, ये कब, जब two n less than equal to m हो, ठीक है। दैट इज अगर ऊपर वाले के नंबर ऑफ जीरो नीचे वाले के नंबर ऑफ जीरो से ज़्यादा हो, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ से कंक्लूजन क्या आ गया, मैं कंक्लूजन को बाकी को मिटा देता हूँ आपके। अब इस कंक्लूजन के बेस पे देखिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। पहला कह रहा है कि removable singularity m greater than equal to n, removable singularity हमारा क्या था, m greater than equal to n, तो इसका मतलब पहला ऑप्शन हमारा ट्रू हो गया। दूसरा कह रहा है कि a pole if m less than two n, a pole m, अच्छा two n less than greater than m, m less than, हाँ ये भी सही है, m less than two n है और यहाँ पे m less than two n है और इस पर पोल मिला, तो दूसरा ऑप्शन भी आपका ट्रू हो गया। अच्छा दूसरा ट्रू हो गया तो तीसरा वैसे ही गलत हो गया, चेक करने की जरूरत नहीं है। तीसरा में बोला essential singularity for some values of m n n, तो यहाँ पे देखिए हमने जो भी पॉसिबल वैल्यू होगा एम एन एन का सबके लिए तो बता ही दिया, या तो पोल मिल रहा है या तो रिमूवेबल सिंगुलरिटी मिल रहा है। आप एम कुछ भी लीजिए, जो भी लेंगे या तो पहला सेटिस्फाई करेगा तो दूसरा करेगा, ठीक है। इसके अलावा तीसरा कुछ है ही नहीं, हमने इक्वलिटी भी इंक्लूड कर दिया, तो जो कुछ भी हम एम एन एन लेंगे सबके लिए हमारे पास क्या आ रहा, आइदर पोल आ रहा या रिमूवेबल सिंगुलरिटी आ रहा। तो इसेंशियल सिंगुलरिटी की तो हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं बनता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, फोर्थ ऑप्शन भी आपका रॉन्ग हो गया। तो आपके पास ओनली करेक्ट ऑप्शन क्या बचे, वन एंड टू, ठीक है। आई होप ये सोल्यूशन आपको इजीली समझ में आया होगा। और यही जो हमने अभी फॉर्मूला बताया इसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन करके नोट्स में लिखा हुआ है, तो यहाँ से आप वीडियो पॉज करके इसको नोट कर सकते हैं या समझ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।